डिप्रेशन का मूड और डिप्रेशन के मूड के साथ साथ आने वाले विचार उसके हमारा उससे हमारा जीवन कैसा ड्रेन हो जाता है इनरजी के सी निकल जाती है टाकत के सी निकल जाती है और उससे सहा हमारा जीवन कैसा बरबात कर दालते है माहरा यव अस्के बारे में आप podr ने वालें तो आए यहां हमारी में हृणनि दाक्तिकर 009 को भर्ति करना उसका उच्चार करना और उनको dawson जीवन देने के लिए मौका देना उसके लिए काम करते हैं सबके लिए मानसिक स्वास्ति यह वैसन मुक्त भारत ही हमारा मिशन है आज एक मेरे पांस में लड़का आया था उसका प्राब्लेम यह है कि बच्पन में वो बोलता है कि मेरे बड़े भाई ने जो मेरे से साथ साल बड़ा है उसने मुझे डॉमिनेट किया वो अपनी बाते बताता था, अपनी बाते जादा प्रिशराइस करके मेरे से करवा लेता था, घर में भी उसका ऐसा एक दरा रहा था कि भई वो चिलाएंगा, चिखेंगा और वो सब अपने मर्जी से कर लेंगा, और उसके वज़े से मैं दब गया हूँ, उसके वज़े से मै कर्मचारी यह काम करता है मगर दिन भर ऐसा उसको लगता है कि अपना जिवन ही बरबाद हो गया अपन तो कितने छोटे रहे अपने को तो अपने बड़े भाई अपने दबा दिया अपने को कभी सेल्फ एक्स्प्रेस ने होने दिया अभी कभी अपने अपने जीवन जिया ही नहीं है खुश ही नहीं है अपने जीवन में उसको बच्चे है दो बच्चे है अच्छी कासी वाईफ है अच्छा संसार चल रहा है उसका और उसको लगता है कि कि अपने मज़ाने कितने साल में था कृल कि बिए आप टेखे इसा लग रहा है कि नए कुछ ना कुछ मेरे लिए संबहार मुझे मालूम नहीं था कि इसके लिए कौँए इलाज है मैं कहां ó growing kering कर सकता हूं कहीं सेशन कर सकता हूँ या मैं मेरा इलाज अच्छा कर सकता हूं हूं मैं भर मालू में नहीं था जब detail में मैं गया तो उसने बताया कि जैसा बच्पन में भाइने बहुत पिटा भी शराब पूर करना फिर चीजे फेकफाग करना घर में कभी पैसे नहीं रहते और फिर बहुत बड देह शक्त पिटा जी ती घर में और वह देह देखके बड़े भाई ने भी वही सीखला वह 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 ऐसा करता था मगर यह जो मेरे पास में चुल अड़का है वो उसमें मतलब दब गया सप्रेस हो गया उसको लगा कि अपन बहुत छोटे है अपन तो इनके सामने कुछ नहीं कर सकते मैं तो बहुत छोटा हूँ यह मेरे को ओर पार कर रहे है यह बड़ा भाई मेरे को पीटेंगा यह पिटेंगे इसे अच्छा आपने सप्रेस रहना यह अपने शरण जाना यह अपने मतलब उनका मान लेना वह सबसे अच्छा है और वो दबते गया पढ़ाई करते गया कुछ पढ़ाई किया कुछ स्टेट लेवल की एक्जाम दिया और उसमें उसको सरकारी नोक्री लग गए पोस्ट ऑफिस में वह काम करता है मगर आप मज़ा नहीं है जिन्दगी में बोलता आप ऐसा लगता है कि कुछ तो भी कमी है अच्छी तारी अच्छी सा मतलब तंखा भी है बच्चे भी स्कूल में जाते है और उसको नर्वसनेस उदास इंदा और बिना मज़गा कुछ कारण ने उसको और उसके वज़े से होता है कि उसके वज़त स्कों बदंदर्द होगा सर्दर्द होगा पकुछन सक्ता में अनांज पक्चन नहीं भूग नहीं लगेंगी उग भूक लगेंगे तो खाने कीच्छ मिवा अफिस में जाएंग़ तो बस कैसा दंभी काम करेंगा वहां भी कोसी एनर्जी नहीं ए इनर्जी लेवल कम है, रात को नीन भी ऐसी साफ नहीं आएंगी, बहुत डीब नीन नहीं आएंगी, और फिर सुबह उठने के बाद में फ्रेश भी नहीं लगेगा, उसको पूछा हुआ क्या भई, जो हुआ तो आपने बता है, बगर आप उसकी जवाब दरी लिने को तयार रहे गया, जो उन्होंने किया वो किया, पिताजी ने जो किया वो किया, भाई ने किया वो किया, आप जिम्मेवारी लिने को तयार नहीं है, मैंने उसको बला कि आप जिम्मेवारी लो, जो भी हो गया, वो हो गया, अब भी हम क्या कर सकते हैं, उसके बारे में हम सोचेगे, तो घूल ठीक है आप जो बोल रहे हुतो मैंने उसको काफी सारी मतले वैख सेशन करते हैं तो मैंने सेशन करने के लिए उसको टाइम दिया वक्त सेशन में को काफी अच्छा लगा क्यूंकि उसके मन के बाते कभी किसी सुनी नहीं थी होता क्या है कि सबको ऐसा लगता है कि मेरा किसे सुनना चाहिए मेरा सबसे पहला काम है लिसनी सुनना लोगों को और सुनके जब लोग बोलते रहते बोलते रहते बोलते रहते और जब उनको लगता है कि कोई अपना सुनने वाला है कोई समझने वाला है तो उनका आधा जो भ आपनी पर डाले जो को दो हुआ है, पिल्कुल छोड़ सकता हो, पिर कब छोड़ेंगे, आज ही छोड़ता हूं, यह अपनी जो कहानी बना के रखेंगे, मैं छोटा हूं, उन्होंने मुझे अन्होंने मेरा काफी बार इनसल्ड कर लिया, अपमान कर लिया है, मैं तो अभी छोड़े पोस्के हूँ बले एक सरकारी करमे जारी हूँ मगर मेरी तंका तो इत्ती है अब मैं कुछ नहीं कर सकता मतलब ये जो रोना है ये जो आपने खुद के बारे में खुद के लाइफ के बारे में कहानी मना के रखी हुई है ये छोड़ दो फिर आप कुछ भी कर सकोंगे क्योंकि आपने अपने आपको मार मार के मार मार के मार मार के वो देवी जो रहती है न कि वो देवी जो उनके वो देवी का पहराओ करते है और खुद को चाबुक से मार लेते है इधर से मारेंगे इधर से मारेंगे उसके आवाज भी सठ आते रहती है आपने ऐसा करें रखाए खुद को मार मार के मार मार के खुद को छोड़ा बना लिए अब यह सब ड्रॉप करो चोड़ दो यह और फिर नए जिंदेगी आज से जिना चालो करो तो उसको भी काफी सा ख खुल गया मुझे ऐसा लग रहा है कि मेरा आज जनम हुआ है और मेरा आज का जनम दिन है बहुत अच्छा है जनम लगता है आपको तो हैपी बढदे टु यू और बोले आज से मैं जिना चालो करूंगा बहुत ही उसको अच्छा लगा मैं आपको जरूर विजिट करूंगा और एक ही सीटिंग में मतलब एक घंडा उसके साथ में बिताने के बाद में इतना सारा उसका बोज निकल सकता है उसको भी विश्वास नहीं आ रहा था मैं क्लियर था कि इसको यह जो जो कंफूजन है दिमाग में वो जो खुद को कोस रहा है खुद के दिमाग में विचार जो है उसमें वो अटक गया है वो यह दि उसका निकल जाएंगा ना तो काफी सारा उसको अच्छा लगना चालो जाएंगा मैंने उसको कुछ दवाई भी दिया आपको अच्छा लग रहे ठीक है मगर थोड़ा एंटी डिपरेसें दवा भी देता हूं वो दवा थोड़ी स SUR-ष польз कर लिया ताकि काफी बड़े दूर से वह आ रहा था मैं मतलdens मैं हमारे वाया था नहीं तो उसको मैंने फों से Creating डिया और आने वाले हर में लेकिक हरो ant цвет कर दिया उसके साथ में मैं आपके साथ में बात करूं और मैं आच्छे जिवन जीने के लिए तैयार हूं ऐसा कर तो हई हई, वगर बचपन में ऐसा कुछ हो जाता है, कि उसका वो दिमाग में ऐसी एक चोट बना के ले लेते हैं, ऐसी चोट पहुच जाती हैं उनको, और जिसके वज़े से वो अपने बारे में कुछ कहानिया बना लेते हैं, मुझे ये संबो नहीं है, मुझे वो संबो नह के लिए रखे, काउनची नहीं है कि आपनी जिवन की दूबरी दासता हैं, अपने अपने जीवन की दूबरी काउंसलिंग करें, और यह टाते हैं ऑप दोस्तों की समाज में आप कमुणूथ वहीं आपके दूस्तों कि अशिक हे सकता हैं, और आपके समाज में आपके आदमी तो काम करते रहता है मालुम नहीं अंदर से कितना depressed है जरू ये वीडियो ज़्यादा लोगों को share करो अपके WhatsApp के group Facebook के group के पर share करो ताकि हमारा जो mission है उसमें आपका भी हाथ लग जाएगा हमारा mission है Mental Health for All सबके लिए मानसिक स्वास्तिय वेसंद मुक्त भारत उसमें आपका हाथ लग जाएगा आपको अब ये वीडियो अच्छा लगा थे जरू सब्सक्राइब करो उसके बाद में उसका एक घंडी का चिन्ना था उसके उपर क्लिक करो ताकि मेरे वीडियो के notification आपको सबसे पहली बार आजाएगे जरू शेर करो लाइक करो और थैंक्स पर वाचिंग ये वरी मुच्छ